कल हमने मान बुकर पुरस्कार पढ़ा था कि मान बुकर मार्गरेट को मिला है और बर्नाडीन को मिला है।
मैन बुकर इंटरनेशनल अवार्ड ओमान की लेखिका जोखा अल हार्थी को मिला है। मंजू रानी को विश्व महिला चैंपियनशिप में जो है मुक्केबाजी में अवार्ड मिला हुआ है। सुमन योजना गर्भवती महिलाओं के पूरे खर्च से संबंधित है। वर्ल्ड फूड डे जो है वो 16 अक्टूबर को मनाया गया, जिसकी थीम थी our action are our future. Japan को तबाह करने वाला तूफान है जी बीस याद रखिएगा, बीस बीस याद रखिएगा। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की स्थिति है 102, जिसमें 117 देशों ने भाग लिया था। अब आगे बढ़ते हैं। सचिन तेंदुलकर को तेंदुलकर को स्वच्छता एम्बेसडर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये स्वच्छता अभियान ये स्वच्छता अभियान महात्मा गांधी के स्वच्छ भारत स्वप्न को पूरा करने के लिए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 2 अक्टूबर 2014 से शुरू किया था। तो ये आप याद रखिएगा कि ये 2014 से जो है शुरू किया था, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। और इसके लिए मोदी ने जो है इस अभियान के प्रचार के लिए 11 लोगों को एम्बेसडर बनाया था, जिनमें सचिन तेंदुलकर, प्रियंका चोपड़ा, अनिल अंबानी, बाबा रामदेव, सलमान खान, शशि थरूर, तारक मेहता का उल्टा चश्मा, मृदुला सिन्हा, कमल हसन, विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी और ई आर दिलकेश्वर कुमार जी थे। तो इसमें से जो है सबसे ज़्यादा बढ़िया काम किया है सचिन तेंदुलकर ने, इसीलिए उनको जो है इस पुरस्कार से नवाजा गया है। अगला है, अगला के, अगला ये है कि शतरंज के खिलाड़ी थे विश्वनाथ आनंद, इन्होंने एक किताब लिखी है माइंड मास्टर के नाम से। तो mind master winning lessons from a champion life, यानी कि इसमें जो है उन्होंने अपनी हार और अपनी जीत का वर्णन इसमें उन्होंने किया है, ठीक है। विश्वनाथ आनंद जो है तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, तमिलनाडु के हैं ये, और इनको जो है 1988 में पहली बार जो है ग्रैंड मास्टर बने थे। उन्हीं को ही पहली बार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया, जो कि सबसे बड़ा होता है खेल का, ये पूछा जा सकता है। उन्नीस सौ जो है इक्यानवे बानवे में दिया गया था, 1991 और 1902 में जो है इनको दिया गया था। इन्हें जो है 2007 यानी कि 2007 में भारत का जो सबसे बड़ा सम्मान होता है भारत रत्न, उससे जो सेकंड वाला होता है पद्म विभूषण, ठीक है, उससे जो है इन्हें जो है सम्मान मिला था। और इनको जो है शतरंज का ऑस्कर छः बार जो है मिल चुका है। इन्होंने जो है छः बार शतरंज का ऑस्कर जो है पाया है। और भी छोटे कई अवार्ड इन्होंने जीते हैं, लेकिन ये अवार्ड जो है ये आपके एग्जाम के लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिन्हें जो है सम्मिलित किया गया है।
अगला है स्वच्छ रेल स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत 2019 का सबसे साफ रेलवे स्टेशन जो है वो जयपुर को और दूसरे नंबर पे जोधपुर को, ये भी राजस्थान में ही पड़ता है, इन्हें जो है सबसे पहला और दूसरा स्थान जो है मिला हुआ है। अगला है प्लास्टिक कचरे से बनी सबसे बड़े चरखे का स्मृति ईरानी ने किया लोकार्पण। तो याद रखिएगा कि ये जो चरखा लगा हुआ ये कहाँ पर है और कौन सी जो है किसने लोकार्पण किया है। तो महात्मा गांधी की 125वीं जयंती की पूर्व संध्या पर नोएडा में प्लास्टिक कचरे से बना हुआ है ये चरखा और इसका जो है लोकार्पण किया गया है। तो ये जरूर याद रखिएगा कि ये नोएडा में है और प्लास्टिक कचरे से निर्मित चरखा है, ठीक है ना। तो इतना आप जो है याद रखिएगा। अगला है चेनानी नासरी सुरंग, ठीक है, इसका एक और नाम है पत्नी टॉप सुरंग, ठीक है। पूछा जाएगा ये सुरंग कहाँ पर है, ठीक है, तो ये है जम्मू कश्मीर में है, पहला आंसर तो ये हो गया पटनी टॉप है, चेनानी नासरी है, ठीक है, चेनानी नासरी, तो नानी नासरी है, तो चेनानी ना याद रहे तो नानी ही याद रखिएगा, नानी नासरी, तो ये जम्मू एंड कश्मीर में है। और ये ज़रूर पूछा जाएगा अगर ये आएगा कि किस राजमार्ग में है, तो ये एन एच फोर्टी फोर यानी कि एन एच नेशनल हाईवे चौवालीस पर जो है ये है स्थित है, ठीक है ना। अब ये क्वेश्चन क्यों आएगा, इंपॉर्टेंट क्यों है क्वेश्चन, तो इसका नाम जो है बदल दिया गया है, इसका नाम जो है श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम से रख दिया है, यानी कि अब इसका नाम चेनानी नासरी सुरंग नहीं है, अब इसका नाम जो है श्यामा प्रसाद मुखर्जी है। ये देश की सबसे लंबी सुरंग है, ठीक है, पूछा जाएगा देश की सबसे लंबी सुरंग, तो ये देश की सबसे लंबी सुरंग है। तो सड़क मंत्री जो नितिन गडकरी हैं उन्होंने जो है इसका नाम बदल के इसका ऐलान कर दिया है, ठीक है ना। अब श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर ही क्यों इसका नाम पड़ा, तो श्यामा मुखर्जी जो है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी ये कौन थे, तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी जान लीजिए ये जंग जनसंघ के अध्यक्ष हुआ करते थे, इन्होंने जनसंघ की स्थापना किया था। उस समय जो जनसंघ था तो उसका जो चुनाव चिन्ह था वो दिया और दीपक था, ठीक है, दिया या दीपक था उस समय, तो उस समय था। लेकिन वही बाद में जो है यही जनसंघ जो था ये 1980 में जो है इसी का नाम हो गया भारतीय जनता पार्टी, ठीक है ना। भारतीय जनसंघ ही भारत का एक पुराना राजनीतिक दल था जिसे 1980 में भारतीय जनता पार्टी बना दिया गया था। इस दल का आरंभ श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने जो है इक्यावन में किया था, ठीक है ना। तो इक्यावन में किया था, लेकिन ये बाद में भारतीय जनता पार्टी बना। और ये उस समय जो है क्या कहते हैं, ये कश्मीर के कश्मीर अलग रहे इसके बड़े विरोधी थे, इसीलिए ये जो है कश्मीर गए हुए थे उन दिनों में। इक्यावन की बात है ये, तिरपन की बात है, उन्नीस सौ तिरपन की बात है, ये गए हुए थे कश्मीर। वहाँ इन्हें जो है नज़र बंद कर दिया गया था और वहीं पर ही जो है इनकी मृत्यु हो गई थी। इसीलिए जब आज कश्मीर हमारा जो है आज़ाद हुआ है तभी इन्हीं के नाम पर जो है उस सुरंग का नाम जो है रख दिया गया, यही कारण है। अगला है <clears throat> मोहम्मद हसनैन टी ट्वेंटी में हैट्रिक लेने वाले दुनिया के सबसे युवा गेंदबाज बन गए हैं। पूछा जाएगा ये किस देश के हैं, तो याद रखिएगा ये हैं पाकिस्तान के। पाकिस्तान के युवा गेंदबाज लगातार तीन गेंदों पर श्रीलंका के तीन बैट्समैनों को जो है पवेलियन भेज दिया था। तो ये भी पूछा जा सकता है कि इन्होंने जो है किस टीम के खिलाफ जो है लिया था, तो श्रीलंका के खिलाफ, ठीक है। तो लगातार तीन गेंद पर तीन जो है लोगों को आउट किया था, तो ये हैट्रिक लिए थे, इसलिए इनको जो है पूछा जा सकता है। फिर अगला है नीति आयोग द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2019 में सबसे ज़्यादा इनोवेटिव राज्य कौन सा है? ये है। इनोवेशन मतलब होता है नई नई चीज़ों को ढूंढ निकालना, नए आविष्कार करना, आ, किसी भी नई चीज़ को जो है निर्मित करना, तो ये कहलाता है इनोवेशन। तो इसमें देखिएगा ये पूछा जाएगा कि नंबर एक पर कौन है, तो नंबर एक पर देखिए कर्नाटक है और नंबर दो पर तमिलनाडु है। तो ये दोनों आपके स्टेट पूछे जा सकते हैं। पूछेगा दक्षिणी भारत का कौन सा राज्य नंबर एक पर, तो कर्नाटक है। ऐसे ओवरऑल कौन है, कर्नाटक है। और अगर यूनियन टेरिटरी में पूछा जाए संघ शासित प्रदेश, तो दिल्ली हो जाएगा, ठीक है। तो दिल्ली याद रखिएगा, कर्नाटक याद रखिएगा। हाँ, और पूर्वांचल का भी पूछा जाए तो सिक्किम, यानी कि सबसे ज़्यादा इनोवेटिव सिक्किम है। और उत्तर प्रदेश तो सातवें नंबर पर है, ये उत्तर प्रदेश वालों के लिए जो है ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है।
अगला है <clears throat> नोमेडिक एलिफेंट 2019, ये एक्सरसाइज है, युद्ध अभ्यास है जो दो देशों के मध्य हुआ है। तो ये हुआ है भारत और मंगोलिया के बीच हुआ है।
याद रखिएगा, मंगोलिया की राजधानी है उलान बटोर। उलान, याद रखिएगा, मांग लिया बटोर लिया, मांग लिया बटोर लिया, ठीक है, उलान बटोर ऐसे याद रहेगा, मांग लिया बटोर लिया। ये बिल्कुल जो है चाइना के उत्तर में है, चाइना के उत्तर में है ये डिस्ट्रिक्ट। और ये जो है डलहौजी में हुई है। डलहौजी कहाँ है? डलहौजी है अपने यहाँ, यानी कि जो है हिमाचल प्रदेश में। अगला देखिए, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस यानी कि इंटरनेशनल जो है गर्ल डे, ये मनाया जाता है 11 अक्टूबर को, 11 अक्टूबर को मनाया गया। और इसकी जो थीम थी वो थी girl force unscripted and unstoppable, ठीक है ना। तो इसको कैसे याद रखेंगे? इसको ऐसे याद रखेंगे, 11 अक्टूबर, 11 देखिए 1 और 1 है, तो 1 1 का मतलब ऐसे समझिएगा, एक एक पैसा जोड़ के लड़कियां रख लेती हैं, लड़के तो खर्चीले होते हैं, तो एक एक से आपको याद रखिएगा, एक एक पैसा कौन जोड़ता है? लड़कियां जोड़ती हैं, ठीक है ना। तो ऐसे आपको याद रहेगा। आगे ये है गर्ल फोर्स। गर्ल फोर्स का मतलब लड़कियों का बल, यानी कि लड़कियों के अंदर इतनी शक्ति होती है। अनस्क्रिप्टेड, अनस्क्रिप्टेड का मतलब जिसे कभी भी लिखा नहीं जा सकता है, यानी कि उसकी स्क्रिप्ट नहीं तैयार हो सकती है, उसे कभी भी लिखा नहीं जा सकता है। और अनस्टॉपेबल, और उनके बल को कभी भी स्टॉप नहीं किया जा सकता, यानी कि लड़कियों का जो बल होता है ना ही तो लिखने ना ही तो लिखा जा सकता है और ना ही लड़कियों को स्टॉप किया जा सकता है। ये 2019 की थीम है, थीम भी आपसे एग्जाम में पूछ लिया करते हैं, ठीक। तो ये थे आज के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जो पिछले महीने घटित हुए थे। इसी तरीके से रोज़ थोड़ा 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 हम लोगों का हो जाएगा, ठीक है, और आपको याद भी हो जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए।